हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with Sangeeta में मैं SANGEETA स्वागत करती हूँ। आज का जो हमारा SOCIOLOGY का टॉपिक है, इसमें हम लोग UGC NET के सिलेबस के UNIT_1 के SEC_4 में हम लोग को पोस्ट मॉडर्निज्म, पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म और पोस्ट कॉलोनिज्म की थ्योरीज को देखना होगा, जिसमें कि टोटल 6 थिंकर आते हैं। इसमें से आज हम लोग JURGEN_HABERMAS की थ्योरी क्रिटिकल जो चिंतन है, आलोचनात्मक चिंतन, उसे देखेंगे। तो चलिए क्लास को लेट ना करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। और क्लास को स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सभी से ये रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आपको ये क्लास अच्छी लगे तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों तक इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। क्यों मैं ऐसा बोल रही हूँ? क्योंकि देखिए आपको यूट्यूब में बहुत सारे ऐसे पेड कोर्स के चैनल चलते हुए मिल रहे होंगे, लेकिन मेरी ये कोशिश है कि मैं उन स्टूडेंट्स तक अपनी क्लास को पहुँचा सकूँ जो कि पेड कोर्स नहीं ले पा रहे हों किसी कारणवश। तो मेरी ये आ, कोशिश है कि मैं फ्री में जो है आप लोगों को जो कॉन्सेप्ट्स है वो प्रोवाइड करूँ, और इन फ्यूचर में भी मैं आप लोगों से कोई भी पेड कोर्स का डिमांड नहीं करूँगी, क्योंकि मेरी ये कोशिश है कि मैं आप लोगों को फ्री तक आपके पास मेरी वीडियो जाए, मेरी क्लासेस जाए। मेरे बस इतनी ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, आप लोग कमेंट करें। कमेंट करने से क्या होगा कि आपके बीच और मेरे बीच एक वर्चुअल कम्युनिटी होगी। मैं आप लोगों को जानूंगी, आप लोग मुझे जानेंगे। अगर हमारे बीच बातचीत ना हो, आपके कोई क्वेरीज है उसे आप मुझसे ना पूछें, तो फिर कैसे मुझे पता चलेगा कि आप लोगों को मेरी क्लास अच्छी लग रही है, हेल्पफुल लग रही है कि नहीं लग रही है। इसलिए प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। अगर अच्छी लगे वीडियो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों से इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिनके पास ये वीडियो पहुंचने चाहिए। और कोई भी क्वेरीज है तो प्लीज़ कमेंट करें। तो चलिए आज की क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। किन्हीं की भी थ्योरीज को जानने से पहले हम लोग उनकी थोड़ी biography को देख लेते हैं। तो JURGEN_HABERMAS जी का जन्म 18 जून 1929 को जर्मन में हुआ था। वे एक जर्मन दार्शनिक हैं और महत्वपूर्ण सिद्धांत और व्यवहारिकता की जो परंपरा में उन्होंने बहुत सारे महत्वपूर्ण कार्य किए हैं समाजशास्त्र के क्षेत्र में।
साथ ही साथ उनका काम जो था वो संचार तर्क संगता और सार्वजनिक क्षेत्र को संबोधित करते हुए करते हैं। देखिए यूजीसी नेट का जो सिलेबस आप लीजिएगा, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लीजिएगा, तो 100 में से आपको 20 क्वेश्चंस ऐसे मिल जाएंगे जो कि थॉट से लेकर हो या बुक से लेकर हो। तो बुक्स को जानना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और इतने सारे थिंकर हैं, इतने सारे थिंकर्स के बुक को याद रखना भी मुश्किल है। इसलिए आप लोग क्या कीजिए कि आप लोग जहाँ पे पढ़ने बैठते हो वहाँ पे एक पेपर में, एक चार्ट पेपर में थिंकर्स तथा उनके बुक्स को आप लोग नोट डाउन करके रखें और पढ़ते पढ़ते कभी भी आप उसे रिवीजन भी कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि बार बार देखने से आपको वो चीज़ याद रहेगा। और मैं जल्द ही एक दो दिन में एक ऐसा वीडियो लाने वाली हूँ जिसमें कि जितने थिंकर्स हैं और उनका कीवर्ड, मतलब कौन से थिंकर कौन सा सिद्धांत को दिए हैं, कौन से थ्योरीज को दिए हैं, वो मैं आपको बताऊं, जिससे आप लोगों को इसको ज़्यादा और अच्छी तरह प्रकार से मेमोरी में रखने में सुविधा हो। तो इनके इम्पोर्टेंस बुक्स को अगर देखा जाए तो पहले इनकी बुक है थ्योरी एंड प्रैक्टिस, सेकंड इनकी बुक है नॉलेज एंड ह्यूमन इंटरेस्ट, इसमें उन्होंने ज्ञान की अवस्थाओं के संदर्भ में बताया है। थर्ड इनकी बुक है लेगिटेशन क्राइसिस, फोर्थ इनकी बुक है communication and the evolution of society, fifth इनकी बुक है the philosophical discover of modernity, sixth इनकी बुक है moral conscious and communicative action, seventh इनकी बुक है पोस्ट मेटाफिजिकल थिंकिंग और एट्थ इनकी बुक है structural transformation of public sphere. यानी कि इनकी जो थ्योरी है वो इसी बुक्स पर आधारित है। इसी बुक में उन्होंने अपने थ्योरी का वर्णन किया है कि किस प्रकार से जो पब्लिक स्फीयर है, यानी कि जो सार्वजनिक स्थल है, जो सार्वजनिक स्थान है, उसमें क्या हो रहा है, उसकी जो संरचना है उसमें कैसे परिवर्तन हो रहा है। तो चलिए क्लास को हम लोग उनकी जो थ्योरी है उसे देखते हैं। तो habermas जी का मानना था कि पूंजीवाद की वजह से जो सार्वजनिक स्थान है उसे खतरा हो गया है। कैसे खतरा हो गया है कि पहले लोग क्या करते थे, सार्वजनिक स्थलों में जाकर बैठते थे, आपस में बातचीत करते थे, उनके बीच कोई भी समस्याएं होती थी तो वो वहाँ पे उसे सॉल्व करने का कोशिश करते थे, वे अपने बातचीत के स्तर को ऊंचे लेवल तक लेके जाते थे और वो एक बहुत ही सम्मानीय स्थान माना जाता था जहाँ पे जाके अपने सब कुछ जो प्रॉब्लम है वहाँ पे सॉल्व किया जाता था, लोगों का सम्मान रहता था, तो वहाँ पे अपनी हर प्रकार के समस्याओं का समाधान भी करते थे। लेकिन क्या हो गया कि पूंजीवाद के आने के कारण, जो टेक्नोलॉजी है उसके आने के कारण टीवी आ गया, लोग टीवी घर में बैठ के टीवी देखने लगे, फिर फ़ोन आ गया, इंटरनेट आ गया, लोग और भी घर के अंदर भी सब अलग-अलग मोबाइल लेकर बैठे रहते हैं, अपने दुनिया में व्यस्त रहते हैं, जिसके कारण क्या हो रहा है कि जो एक बातचीत का माध्यम वो धीरे-धीरे घटते जा रहा है।
इससे अब क्या हो रहा है कि अगर सोसाइटी में किसी भी प्रकार के कोई भी प्रॉब्लम्स हो रही हैं या फैमिली में कोई भी प्रकार के प्रॉब्लम हो रहे हैं, तो वे कहाँ पे जा रहे हैं? अधिकारी तंत्र के पास। इससे अधिकारी तंत्र का तो विकास हुआ ही है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता भी मिली है। अधिकारी तंत्र मतलब पुलिस के पास जा रहे हैं, कोर्ट में जा रहे हैं, अपने जितने प्रॉब्लम्स को है वो वहाँ पे उसे सॉल्व कर रहे हैं। और जो सार्वजनिक स्थान है वो हम कह सकते हैं कि पूरी प्रकार से वैनिश हो चुका है, ख़त्म हो चुका है। फिर सेकंड इन्होंने जो अपनी बात बताई है वो बताई है अपनी पुस्तक नॉलेज एंड ह्यूमन इंटरेस्ट में। इसमें उन्होंने बताया है कि ज्ञान की जो अवस्थाएँ हैं, ज्ञान के इन्होंने तीन प्रकार बताए हैं। तो वे तीन प्रकार कौन-कौन से हैं? तो तीन प्रकार में आपके आ जाएंगे अनुभाविक, ऐतिहासिक और विवेचनात्मक। तो उन्होंने ज्ञान के बारे में बताया, इसके हित के बारे में बताया कि कैसे इससे हित हो रहा है, इस ज्ञान से हमें कौन सा हित हो रहा है, कौन सा यूज़फुल हमारे लिए क्यों है, और हम उसको हम लोग हासिल करने के लिए हमारे पास साधन कौन-कौन से हैं, किस साधन के द्वारा हम अपने उस ज्ञान को प्राप्त कर सकते हैं। तो पहला जो इनका ज्ञान था आनुभविक ज्ञान, यानी हम लोग जो सोसाइटी में रह रहे हैं, सोसाइटी में हम लोग जो टैकल कर रहे हैं प्रॉब्लम को, जिस प्रकार से चल रहे हैं, इससे क्या हो रहा है, हमारे अनुभव में विकास हो रहा है। और इसके कारण क्या हो रहा है, जो तकनीकी है, जो टेक्नोलॉजी है, उसमें इम्प्रूवमेंट आ रहा है, तकनीकी हित हो रहा है। और उसके साधन क्या है, तो वो सब हम लोग अपने क्रियाकलाप के माध्यम से इसे कवर कर रहे हैं, इसे सॉल्व कर रहे हैं। सेकंड उन्होंने ज्ञान के बारे में बताया ऐतिहासिक ज्ञान। ऐतिहासिक मतलब हम लोग पास्ट से, अपने फैमिली के मेंबर्स से या फिर कहीं भी आस पड़ोस से जो हम लोग सुन के, जो ऐतिहास से या पढ़ के हम लोग जो नॉलेज को हासिल कर रहे हैं, जिसके कारण क्या हो रहा है कि हम लोग उस प्रकार के व्यवहार करना सीख रहे हैं और भाषाओं के माध्यम से, ग्रंथों के माध्यम से इसे हम अपने कवर कर रहे हैं, ये हमारा साधन का काम कर रहे हैं। थर्ड इन्होंने जिस ज्ञान के बारे में बताया वह है विवेचनात्मक ज्ञान। अब क्या हो गया कि हम लोग प्रैक्टिकली करके कर रहे हैं, पास्ट से भी हम लोग सीख ले, तो इसके कारण क्या हो रहा है कि हमारी जो बुद्धि है, हमारा जो विवेक है, उसमें क्या हो रहा है, उद्धारक हो रहा है, उसमें वृद्धि हो रही है और वो डेवलप कर रहा है, जिसके कारण क्या हो रहा है, हमारे अंदर प्रतिकार की क्षमता बढ़ रही है, हमारे अंदर अथॉरिटी की पावर आ रही है। तो हम मेनली कह सकते हैं कि इन ज्ञान के माध्यम से मनुष्य का उद्धारक हो रहा है और ये उद्धारक होने के साथ ही साथ जो मनुष्य है वो किस पे, पूंजीवादी के अंतर्गत वो अपने आप को जकड़ा भी महसूस कर रहा है, वो क्योंकि पूरा कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं जो पूंजीवाद से अलग होकर कार्य कर रहा हो।
तो habermas जी मेनली कहते हैं कि व्यक्तियों के बीच जो इंटरेक्शन होता था अब वो कैसा हो गया है, वो निर्वचनात्मक समाज में विकसित हो गया है। पहले लोग आपस में बैठ के बातचीत करते थे, अब टेक्नोलॉजी आ गई है। इससे क्या हो रहा है, अंतर्वैयक्तिकता बनी रहती है। जो मेनली अब क्या हो गया है कि पूंजीवाद आने के कारण इसका सेंटर जो है वो संचार माध्यम ने ले लिया है। अब कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी आ गया है, हम कह सकते हैं हमारे अंतर्गत वर्चुअल कम्युनिटी आ गया है। हम लोग फेसबुक, व्हाट्सएप इस प्रकार के जितने ग्रुप हैं उसमें हम लोग परिवर्तन हो जा रहे हैं। विज्ञान और प्रौद्योगिकी का विकास हो रहा है। ये जो पूंजीवाद है ये समाज को नौकर बना कर रख रहा है। और हम लोग कह सकते हैं हमारा जो समस्त ज्ञान नहीं बल्कि ज्ञान की एक धारा के रूप में भी हम इसे देख सकते हैं। और विज्ञान और प्रौद्योगिकी का क्या हो रहा है कि इससे तो आ, समाज में बहुत सारी समस्याएं भी पैदा हो रही हैं और उस समस्याओं को टेक्नोलॉजी सॉल्व भी कर रहा है। इसके कारण जो habermas जी हैं इसे एक नाम दिए हैं, वो नाम क्या है, उपकरण कारण। और habermas जी बताते हैं कि इस टेक्नोलॉजी के आने के कारण अब क्या हो गया, एक नए प्रकार का समाज का गठन हुआ है। और वो नया समाज क्या है, तो उस नए समाज को उन्होंने न्यू ब्रेव वेब कहा है, या फिर हम कह सकते हैं कि उन्हें टेक्निकल कॉन्शियस भी उन्होंने बताया है। फिर उन्होंने लाइफ वर्ल्ड के बारे में बात की है कि लाइफ वर्ल्ड जो है, ये पूरा जो हमारा जीवन विश्व है वो उसको उन्होंने तीन पार्टों में विभाजित किया है। वे तीन पार्ट कौन कौन से हैं, तो उन्होंने आर्थिक क्षेत्र में, राजनीतिक क्षेत्र में और सांस्कृतिक क्षेत्र में इसे बांटा है। फिर उन्होंने उनकी एक और थ्योरी है, इसमें habermas जी जो वर्तमान व्यवस्था है उसमें उन्होंने बताया कि हम लोग अभी वर्तमान व्यवस्था में हम लोग को चार प्रकार के जो संकट है वो फेस करते हैं। वे चार प्रकार के संकट कौन कौन से हैं, तो पहला उन्होंने बताया आर्थिक संकट। और ये आर्थिक संकट कब पैदा होता है, जब उत्पादन और उपभोग में सामंजस्य की स्थिति नहीं होती है तो आर्थिक संकट हमें देखने को मिलता है। सेकंड इन्होंने बताया है जो विवेक अभिप्रेरणा का संकट, यानी कि जो सांस्कृतिक व्यवस्था है वो नहीं रहती है, हमें उससे मोटिवेशन नहीं मिलता है, तो अभिप्रेरणा का संकट हमें देखने को मिलता है। थर्ड इन्होंने बताया है विवेकीकरण का संकट, जिसमें कि जो राजनीतिक व्यवस्था है वो सही प्रकार से निर्णय नहीं ले पाती है, तो विवेकीकरण का संकट हमें समाज में देखने को मिलता है। फोर्थ उन्होंने बताया है वैधता संकट। वैधता संकट में उन्होंने बताया जब ये तीनों प्रकार के संकट यानी आर्थिक संकट, अभिप्रेरणा संकट और विवेकीकरण जो संकट है, किसी नॉलेज को नहीं मानते हैं कि तो किस मतलब तीनों अगर काम कर जाए, तीनों मिक्सअप हो जाए, तो हम कह सकते हैं कि हम कौन सा नॉलेज को वैध माने, कौन से बात को हम सही माने, तो वो वैध कोई भी कार्य नहीं रह पाता है, तो उसे वैधता संकट के अंतर्गत रखा गया है।
और एक आप चीज़ आप नोट डाउन कर लें कि habermas जी जो थे वो उन्होंने karlmarx के अभिव्यक्तशीलता का तार्किक सिद्धांत के बारे में भी बात की है, इसके बारे में भी, भी उन्होंने अपने थ्योरी में बात की है। तो हम अगर निष्कर्ष के रूप में देखें तो हम उनकी आलोचनात्मक चिंतन के अगर पूरा देखते हैं तो हम यही पाते हैं कि habermas जी का मानना था कि पूंजीवाद की वजह से सार्वजनिक स्थल को खतरा हो गया है, पूंजीवाद की बड़ा बढ़ोतरी हो गई है। इन्होंने ज्ञान की तीन अवस्थाओं के बारे में बताया। साथ ही साथ उनका यह भी मानना था कि जो टेक्नोलॉजी है वो सोसाइटी को हमारी सभी समस्याओं को सॉल्व करने के एक उपकरण दिया है। वो उपकरण क्या है? टेक्नोलॉजी है। वो टेक्नोलॉजी जो है वो चली आई है जो कि हमारे समाज में अभी विद्यमान है, जिसके कारण जो पब्लिक स्फीयर है वो पूरी प्रकार से समाप्त हो गई है। तो अगर आपको ये क्लास हेल्पफुल लगे तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से शेयर करें तथा मेरे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।